Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में करेन्ट अफेयर्स के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फेवरेट टॉपिक, वर्तमान में कौन क्या अधिकारी हैं, 11 November 2018 तक, यानी अभी तक आज तक की फुल अपडेटेड लिस्ट है ये। इसको आप बिल्कुल एक एक क्वेश्चन को रट लीजिए, 100% हर एग्जाम में ये पूछा आता है, लगभग 4 से 5 क्वेश्चन किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम में मैं देखा हूँ ये क्वेश्चन पूछा आता है, चाहे अभी जो एग्जाम होने वाले हैं RPF, SSC GD, UP TET, उसके अलावा रेलवे CBT 2 एग्जाम, उसके अलावा जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम है, SSC, banking, रेलवे, IBPS, PO clerk और संविदा शिक्षक भर्ती मध्य प्रदेश, इसके अलावा जितने भी दोस्तों गवर्नमेंट एग्जाम स्टेट गवर्नमेंट के, हर एग्जाम में इस टॉपिक क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यदि आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देख लेंगे तो आपका लगभग 4 से 5 क्वेश्चन जो भी इस टॉपिक पूछा जाएगा 100% कवर हो जाएगा। बिल्कुल एक एक सेलेक्टेड क्वेश्चन मैं इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ, काफ़ी बेनिफिशियल और हेल्पफुल होने वाला है। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, आप हमारे चैनल को Subscribe जरूर करें, जो वीडियो को नीचे रेड कलर में Subscribe बटन उसमें क्लिक करके साथ में जो बगल में घंटी उसको भी ऑन कर ले, ताकि आपको इसी तरह की डेली एग्जाम से रिलेटेड वीडियोज़ मिलती रहे। वीडियो को लाइक जरूर कर दें, इस वीडियो में टारगेट रखते हैं 20,000 लाइक्स का, काफ़ी मेहनत लगती है दोस्तों टाइप करके इसको तैयार करने में, कंटेंट तैयार करने में, तो प्लीज़ लाइक कर दिया करें। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, व्हाट्सएप, फेसबुक स्टडी ग्रुप में जितना ज़्यादा हो सके प्लीज़ शेयर जरूर करें, अपने दोस्तों की मदद करें, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है, भारत के वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है? तो वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति है रामनाथ कोविंद जी। कौन है? रामनाथ कोविंद जी। काफ़ी सिंपल है, लेकिन आपको इससे रिलेटेड फैक्ट जो पूछा जाता है कि राष्ट्रपति बता दें आपको भारतीय संविधान के अनुच्छेद 52 में पद का प्रावधान है, ठीक है। भारत का राष्ट्रपति भारत का प्रथम नागरिक होता है। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, 12 वर्ष तक सर्वाधिक समय तक रहने वाले राष्ट्रपति थे, ठीक है, प्रेसिडेंट। आयु सीमा कितनी होनी चाहिए? 35 वर्ष, ठीक है। भारत के राष्ट्रपति की न्यूनतम आयु सीमा 35 वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। जो रामनाथ कोविंद जी हैं दोस्तों, भारत के 14वें नंबर के राष्ट्रपति हैं, ये भी आपको याद रखना है। कानपुर में इनका जन्म हुआ था, यूपी में, ठीक है। ये फैक्ट इसी तरह मैं आपको विस्तार से बताऊंगा एक क्वेश्चन आप मेरे साथ रटते चलिए, याद करते चलिए। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू जी हैं, ठीक है। वेंकैया नायडू जी वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं। और आपको बता दें कि आर्टिकल 64 के तहत राज्यसभा का पदेन सभापति होता है भारत का उपराष्ट्रपति, वाइस प्रेसिडेंट। तो वर्तमान में राज्यसभा के सभापति कौन है? वेंकैया नायडू जी हैं, ठीक है। आयु सीमा भी 35 वर्ष होनी चाहिए। भारत के पहले उपराष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत के पहले वाइस प्रेसिडेंट थे और वर्तमान में वेंकैया नायडू जी हैं, ठीक है। नेक्स्ट है अध्यक्ष लोकसभा। लोकसभा की वर्तमान स्पीकर कौन है? सुमित्रा महाजन जी, इंदौर से हैं ये, ठीक है, मध्य प्रदेश से। लोकसभा के जो वर्तमान में स्पीकर हैं सुमित्रा महाजन जी हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, लोकसभा के उपाध्यक्ष कौन है वर्तमान में? ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो लोकसभा के उपाध्यक्ष हैं दोस्तों वर्तमान में एम थम्बीदुरई। कौन है? एम थम्बीदुरई वर्तमान में लोकसभा के उपाध्यक्ष है, ठीक है, एम थम्बीदुरई।
मैंने आपको बताया था कि राज्यसभा का जो सभापति होता है वो भारत का उपराष्ट्रपति होता है, पदेन होता है। आर्टिकल 64 के 64 के तहत भारतीय संविधान के। तो वेंकैया नायडू जी वर्तमान में राज्यसभा के उपसभापति, सॉरी सभापति हैं। और उपसभापति वर्तमान में कौन है? तो ये हैं राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इनकी अभी हाल ही में नियुक्ति हुई है उपसभापति, राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। अगला देख लेते हैं नीति आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है। दोस्तों नीति आयोग का जो पदेन अध्यक्ष होता है भारत का प्रधानमंत्री होता है, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, तो नरेंद्र मोदी जी हैं। नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या है? National institution for transforming India, national institution for transforming India. इसकी स्थापना कब हुई थी? योजना आयोग के स्थान पर 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना की गई थी, ठीक है दोस्तों। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। देख लेते हैं नीति आयोग उपाध्यक्ष, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में पूछा जाता है। नीति आयोग को वर्तमान उपाध्यक्ष है दोस्तों राजीव कुमार। यहाँ पे एक क्वेश्चन दोस्तों कंफ्यूज करने वाला रहता है, पूछा जाता है कि नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? अरविंद पनगड़िया थे, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना, वर्तमान में है राजीव कुमार, लेकिन जो पहले उपाध्यक्ष नीति आयोग के वो थे अरविंद पनगड़िया, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट दोस्तों चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष finance commission Y V Reddy, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन ये जो मैं बताने जा रहा हूँ पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एन के सिंह है वर्तमान में, ठीक है। पंद्रहवें वित्त आयोग फाइनेंस कमीशन। अब ये फाइनेंस कमीशन क्या होता है, देखिए आपको बता दें कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत, आर्टिकल 280 के तहत, ये भी याद रखिएगा आर्टिकल, वित्त आयोग का प्रावधान किया गया है और इसका जो गठन है एक अध्यक्ष तथा चार सदस्यों से मिलकर होता है, ठीक है। और राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग के अध्यक्ष तथा सदस्यों की नियुक्ति पाँच वर्ष के लिए होती है, राष्ट्रपति गठित करता है, ठीक है। और वित्त आयोग के सदस्य जो, जो अध्यक्ष और सदस्य योग्यताओं का निर्धारण संसद द्वारा किया जाता है, ठीक है दोस्तों। तो वर्तमान में कौन है वित्त आयोग के अध्यक्ष? पंद्रह वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह है। वित्त आयोग की स्थापना कब हुई थी? बाईस नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को, ठीक है। और वित्त सचिव कौन है वर्तमान में? फाइनेंस सेक्रेटरी हसमुख अधिया जी हैं, ठीक है, हसमुख अधिया जी, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। वित्त आयोग का कार्य क्या है? इसका कार्य केंद्र और राज्य के मध्य करों के शुद्ध आयाग आगमों के वितरण के संबंध में राज्यों के मध्य शुद्ध आगमों तथा तत्संबंधी भाग के आवंटन में संबंध में है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष थे केसी नियोगी। कौन थे? केसी नियोगी, ठीक है, केसी नियोगी। तो ये भी आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। पंद्रह वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह। अब देख लेते हैं इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष लॉ कमीशन न्यायमूर्ति बलबीर सिंह, ठीक है। इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन है? न्यायमूर्ति बलबीर सिंह, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट लॉ कमीशन के वर्तमान अध्यक्ष हैं न्यायमूर्ति बलबीर सिंह। महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है वर्तमान में? के के वेणुगोपाल, ठीक है। Attorney general of India most important K K Venugopal है वर्तमान में। अगला देख लेते हैं भारत सरकार के प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार, प्रमुख साइंटिफिक एडवाइजर कौन है?
के विजय राघवन, ठीक है, के विजय राघवन है भारत सरकार के प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार। नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर यानी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार वर्तमान में कौन है? अजीत कुमार डोभाल। अजीत कुमार डोभाल वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है, ठीक है, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। अगला देख लेते हैं कैबिनेट सचिव। कैबिनेट सेक्रेटरी कौन है वर्तमान में? प्रदीप कुमार सिन्हा वर्तमान में भारत के कैबिनेट सेक्रेटरी हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आप मेरे साथ ऐसे याद करते चलिएगा, ठीक है। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। विदेश सचिव वर्तमान में भारत के फॉरेन सेक्रेटरी, विदेश सचिव कौन है? विजय केशव गोखले। विजय केशव गोखले वर्तमान में भारत के फॉरेन सेक्रेटरी है, विदेश सचिव है, ठीक है दोस्तों। अगला देख लेते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत के स्थायी प्रतिनिधि। संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत के स्थायी प्रतिनिधि कौन है? सैयद अकबरुद्दीन, ठीक है, सैयद अकबरुद्दीन संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत के स्थायी प्रतिनिधि हैं, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। एंटोनियो गुटेरस पुर्तगाल के, एंटोनियो गुटेरस पुर्तगाल के। साहित्य अकादमी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? चंद्रशेखर कंवर। साहित्य अकादमी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? चंद्रशेखर कंवर। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, भारतीय विमानपत्तनम प्राधिकरण यानी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के वर्तमान चेयरमैन है गुरु प्रसाद महापात्र। हाल ही में नियुक्ति हुई है, इसलिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। भारतीय विमानपत्तनम प्राधिकरण के वर्तमान अध्यक्ष गुरु प्रसाद महापात्र। परमाणु ऊर्जा आयोग एटॉमिक एनर्जी कमीशन के वर्तमान चेयरमैन है K N Vyas, K N Vyas. Next है अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद के वर्तमान चेयरमैन यानी All India Council for Technical Education, All India Council for Technical Education के वर्तमान अध्यक्ष हैं अनिल सहस्त्रबुद्धे, अनिल सहस्त्रबुद्धे। अखिल भारतीय फुटबॉल परिसंघ के वर्तमान चेयरमैन कौन है? प्रफुल्ल पटेल। अखिल भारतीय भारतीय फुटबॉल परिसंघ के वर्तमान चेयरमैन कौन है? प्रफुल्ल पटेल। अगला है एसोचैम। एसोचैम क्या है? Associated Chambers of Commerce Industries of India, Sandeep Jajodia के अध्यक्ष हैं। एसोचैम के वर्तमान अध्यक्ष संजीव, संदीप जजोदिया। दोस्तों इस वीडियो में एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, वीडियो को आप आखिरी तक जरूर देखिएगा। आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा आता है, ठीक है, मैंने देखा है हर एग्जाम में पूछा आता है। BARC Bhabha atomic research centre, Bhabha परमाणु अनुसंधान केंद्र के निदेशक है K N Vyas. BCCI, BCCI भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष हैं वर्तमान में, प्रेसिडेंट है सी के खन्ना। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड वर्तमान अध्यक्ष है सी के खन्ना, ठीक है, सी के खन्ना। कैग नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक राजीव महर्षि, ठीक है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है वर्तमान में? Controller and auditor general Rajiv Mehrishi, ठीक है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक राजीव महर्षि।
CBI, central bureau of investigation, केंद्रीय जांच ब्यूरो के वर्तमान निदेशक है M Nageswara Rao. Very very important, काफ़ी चर्चित रहा है अभी समाचारों में, आपको पता ही होगा। एम नागेश्वर राव वर्तमान में सीबीआई के निदेशक हैं। Central board of secondary education CBSE, central board of secondary education Anita Karwal है वर्तमान में अध्यक्ष। नेक्स्ट है केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड सीबीएफसी, केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? Prasoon Joshi. Central board of film certification, central board of film certification Prasoon Joshi, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट है भारतीय बाल फिल्म सोसाइटी के अध्यक्ष कौन है? मुकेश खन्ना। भारतीय बाल film society, central film society of India, ठीक है, sorry children film society of India, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अगला देख लेते हैं दोस्तों, सीआईसी चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, मुख्य सूचना आयुक्त वर्तमान में R K Mathur, R K Mathur. मुख्य चुनाव आयुक्त chief election commissioner OP Rawat, वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त ओपी रावत, मोस्ट इंपोर्टेंट। अगला देख लेते हैं थर्टी फोर, भारतीय उद्योग परिसंघ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? राकेश मित्तल, राकेश मित्तल, ठीक है, राकेश मित्तल, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। सर्वोच्च न्यायालय के प्रमुख न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश, सीजेआई यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है? रंजन गोगोई। हाल ही में नियुक्ति हुई है इनकी, इसलिए इसको जरूर याद रखिएगा। Chief justice of India Ranjan Gogoi. औद्योगिक एवं वैज्ञानिक अनुसंधान परिषद के वर्तमान महानिदेशक हैं एम ओ गर्ग, ठीक है। Council of scientific and industrial research कौन है वर्तमान में सीएसआईआर के महानिदेशक? एम ओ गर्ग, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं केंद्रीय सतर्कता आयुक्त, central vigilance commissioner K V Chaudhary, ठीक है, के वी चौधरी, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, केंद्रीय जल आयोग सेंट्रल वाटर कमीशन के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र कुमार, नरेंद्र कुमार कौन है? नरेंद्र कुमार, ये याद रखिएगा। अगला देख लेते हैं दोस्तों, DMRC Delhi metro railway corporation के वर्तमान मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? मंगू सिंह। कौन है? मंगू सिंह है, ठीक है, ये याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है मंगू सिंह। नेक्स्ट है DRDO defence research development organisation यानी रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। हाल ही में नियुक्ति हुई है, इसलिए आपको याद रखना है, ठीक है, हाल ही में नियुक्ति हुई है इसलिए आपको याद रखना है। डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको सीएसआईआर का जो मैंने डायरेक्टर जनरल बताया था एम ओ गर्ग, यहाँ पे आप थोड़ा सुधार कर लीजिएगा। शेखर मंडे, शेखर मंडे वर्तमान में है, ये पुराने हो गए हैं, ठीक है, शेखर मंडे हैं, यहाँ पे आप ज़रूर सुधार लीजिएगा, ठीक है। C S I R, C S I R full form क्या है? Council of scientific and industrial research के वर्तमान में महानिदेशक हैं शेखर मंडे, ठीक है। अगला देख लेते हैं, दोस्तों डीआरडीओ के बारे में आपको बताने डिटेल से, डीआरडीओ के डीआरडीओ का जो दोस्तों स्थापना हुई थी 1958 में हुई थी, ठीक है। न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। और वर्तमान में रक्षा सचिव कौन है? संजय मित्रा हैं, ठीक है, संजय मित्रा। अगला है फिक्की, फिक्की यानी federation of Indian chambers of commerce and industry, federation of Indian chambers of commerce and industry यानी फिक्की के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? राकेश शाह। कौन है? राकेश शाह। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला देख लेते हैं, आईबी यानी गुप्तचर ब्यूरो, आईबी के डायरेक्टर कौन है? राजीव जैन, ठीक है, राजीव जैन, राजीव जैन। अगला देख लेते हैं दोस्तों, IGNOU, Indira Gandhi national open university के वर्तमान कुलपति भारत के राष्ट्रपति होते हैं रामनाथ कोविंद जी हैं, ठीक है, भारत के राष्ट्रपति होते हैं, तो ये आपको याद रखना है। अगला देख लेते हैं दोस्तों, भारतीय ओलंपिक संघ, भारतीय ओलंपिक संघ के वर्तमान चेयरमैन कौन है? नरिंदर ध्रुव बत्रा, नरिंदर ध्रुव ध्रुव बत्रा, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन आईओसी के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? संजीव सिंह, ठीक है, आईओसी के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? आईओसी के इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के वर्तमान अध्यक्ष संजीव सिंह है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी ISRO, Indian space research organisation, ISRO के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? Doctor K Sivan, doctor K Sivan ISRO के वर्तमान में चेयरमैन है, ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पूछा जाता है। अगला है दोस्तों, भारतीय जीवन बीमा निगम यानी एलआईसी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? वी के शर्मा, ठीक है, एलआईसी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? वी के शर्मा। तो ये थे दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्तमान में कौन के अधिकारी, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सीरीज है। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों, आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। और आपको किस टॉपिक की वीडियो चाहिए आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख दें, मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा, ठीक है। जिस भी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो वो टॉपिक आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों, टारगेट इस वीडियो में बीस हज़ार लाइक्स है, जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें अपने सभी दोस्तों के साथ, ताकि सभी की मदद हो सके, हेल्प हो सके। चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा, साथ में जो बगल में घंटी है उसको जरूर ऑन कर लीजिए, ताकि आपको इसी तरह की रेगुलर वीडियोस मिलती रहे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, आपको आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत। उसके अलावा दोस्तों यदि आपने टॉप 50 2018 के टॉप 50 current अफेयर्स की वीडियोस नहीं देखी है तो जस्ट यहाँ पे आएगी एंड स्क्रीन में जरूर देख लें। उसके अलावा आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर, वीडियोज़ में जाकर बहुत सारे वीडियोज़ हर एग्जाम से रिलेटेड देख सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। और दोस्तों यहाँ पे हमारे सेकंड चैनल की लिंक दी हुई है, तो उस पर क्लिक करके आप Subscribe कर लें। वहाँ पे भी मैं डेली बहुत सारी वीडियोज़, अच्छी वीडियोज़ अपलोड करता हूँ हर एग्जाम से related. Thanks a lot for watching. जय हिंद, जय भारत।